Chanakya IAS Academy daily current affairs MCQs में आपका स्वागत है। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। निम्नलिखित स्थान हाल ही में समाचारों में रहे हैं, इनमें से कौन सा म्यांमार में स्थित है? नंबर एक सितवे, नंबर दो ठुड्डी, नंबर तीन सांगिंग, नंबर फोर नायपेई ताओ। और इसका ऑप्शन ए है एक और तीन, ऑप्शन बी दो और चार, ऑप्शन सी एक दो और चार, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी स्थान म्यांमार में स्थित हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि मिजोरम और रखाइन प्रांत में सितवे बंदरगाह के बीच संपर्क सड़क का निर्माण और उनहत्तर पुलों का निर्माण म्यांमार की स्थिति के कारण आगे नहीं बढ़ रहा है। म्यांमार में सुरक्षा स्थिति के बारे में श्री जयशंकर की टिप्पणी का उद्देश्य म्यांमार के चिन और सांगांग क्षेत्रों में अस्थिर स्थिति थी, जहां कई सशस्त्र प्रतिरोध समूहों ने भारतीय बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के रास्ते में बाधाएं पैदा करते हुए नेपीताओ के सैन्य जुटाव के खिलाफ युद्ध की घोषणा की है। आइए देखते हैं सवाल नंबर दूसरा। भारत में निर्मित कोल्ड आउट सिरप दूषित पाया गया है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने यह सिरप का निर्माण किया है? नंबर एक ऑप्शन ए है इसका Biocon limited, number B Sun pharmaceutical industries limited, option C है Fortis India laboratories private limited, option D Cipla limited. इसका सही जवाब है option C Fortis India laboratories private limited. Debi life pharma private limited के लिए फोर्ट्स इंडिया द्वारा निर्मित कोल्ड आउट पैरासिटामोल और क्लोरोफिरामाइन संयोजन सिरप का एक बैच, जिसका उपयोग सामान्य सर्दी और एलर्जी के लक्षणों का इलाज करने के लिए किया जाता है, कि विश्व स्वास्थ्य संगठन को तीसरे पक्ष द्वारा दूषित के रूप में रिपोर्ट की गई है। कोल्ड आउट सिरप का एक नमूना इराक में एक स्थान से प्राप्त किया गया था और प्रयोगशाला विश्लेषण के लिए प्रयुक्त किया गया था। नमूने में संदूषक के रूप में डाइथिलीन ग्लाइकोल 0.25% और एथिलीन ग्लाइकोल 2.1% की अनिवार्य मात्रा पाई गई है। एथिलीन ग्लाइकोल और डाइएथिलीन ग्लाइकोल दोनों के लिए स्वीकार सुरक्षा सीमा 0.10% से अधिक नहीं है या एक इतनी नहीं होनी चाहिए। आइए देखते हैं सवाल नंबर तीसरा। हाल ही में खबरों में देखा गया रिक्वेस्ट फॉर कोट आरएफक्यू platform निम्नलिखित में से किसके संबंधित है या किससे संबंधित है? इसका ऑप्शन ए बैंकिंग क्षेत्र, ऑप्शन बी शेयर बाजार, ऑप्शन सी कृषि क्षेत्र, ऑप्शन डी एमएसएमई उपयोग। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी शेयर बाजार। तरलता को बढ़ावा देने के लिए सेबी ने विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों एफपीआई को स्टॉक एक्सचेंजों की रिक्वेस्ट फॉर कोट आरएफक्यू प्लेटफॉर्म के माध्यम से रिपोर्ट बॉन्ड में कम से कम 10% ट्रेड करने के लिए अनिवार्य किया है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने एक परिपत्र में कहा, यह आवश्यकता 1 अक्टूबर से लागू होगी। आइए देखते हैं सवाल नंबर चौथा, विवाद से विश्वास योजना जो कभी-कभी समाचारों में देखी जाती है किससे संबंधित है? इसका ऑप्शन ए व्यापारियों के लिए पेंशन योजना है, ऑप्शन बी एनबीएफसी के लिए आंशिक क्रेडिट गारंटी है, ऑप्शन सी प्रत्यक्ष कर विवाद समाधान है, ऑप्शन डी है निर्यातकों के लिए ऋण उपलब्धता बढ़ाना। जिसका सही जवाब है ऑप्शन सी प्रत्यक्ष कर विवाद समाधान। सरकार और सरकारी उपक्रमों के जुड़े विवादों, संविदात्मक विवादों को हल करने के उद्देश्य से वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग द्वारा विवाद से विश्वास 2.0 योजना शुरू की गई है। क्या है यह संविदात्मक विवाद योजना? संविदात्मक विवाद एक संविदात्मक समझौते में शामिल पक्षों के बीच उत्पन्न होने वाली असहमति या संघर्ष है। ये विवाद तब होते हैं जब एक या एक से अधिक पक्ष मानते हैं कि अनुबंध में उपलब्ध नियमों, शर्तों या दायित्वों का उल्लंघन किया गया है या गलत समझा गया है या ठीक से पूरा नहीं किया गया है। आइए देखते हैं आज का सवाल नंबर पांचवा, हाल ही में खबरों में देखी गई नीराक्षी का संबंध किससे है? ऑप्शन ए स्वायत्त अंडर वाटर वाहन एयूवी, या ऑप्शन बी भारतीय वायुसेना का मानवयुक्त हवाई वाहन यूएवी, या ऑप्शन सी डीआरडीओ द्वारा वायु रक्षा अग्नि नियंत्रण रडार है, या ऑप्शन डी सीएसआईआर द्वारा एक सुपरसोनिक कंप्यूटर है। इसका सही जवाब है स्वायत्त अंडर वाटर वाहन ए, ऑप्शन ए। नीराक्षी को खदान का पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया है, वर्तमान में प्रोटोटाइप चरण में है। विकसित इसे Garden Reach Shipyard Ship Builder and Engineers GRSE Limited और आईपीएल एक एमएसएमई इकाई है। इसकी विशेषता यह है कि यह 2.1 मीटर लंबा बेलनाकार एयूवी है जिसका वजन लगभग 45 किलोग्राम है। खदान का पता लगाने, निपटान और पानी के नीचे सर्वेक्षण जैसे कार्य यह कर सकता है। इसमें 4 घंटे की सहन शक्ति है और 300 मीटर तक की इसकी गहराई तक जा सकता है, जो इसे तटीय सुरक्षा और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक बहुमुखी उपकरण बनाती है। आज का सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है। हम मिलेंगे अगले सेशन में। हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।